इस बार टाइगर मास्क में क्या होगा अगर तुम आगे बड़े तो ये बच्चा नहीं बचेगा डर पो ये लो और तभी अलाम बचता है क्या तुम्हें लगता है तुम यहां से भाग सकते हो टाइगर हमेशा कॉमिक की अंत में स्टोरी कितनी इंट्रेस्टिंग हो जाती है डोरेमान नीजी को नीजो की टाइगर मास्क हमेशा मुझे सस्पेंस में रखती है डोरेमान लेकिन नोबिता अगले इशू में टाइगर मास्क कैसे बच कर निकलेगा मुझे नहीं पता डोरे मॉन मुझे तो ऐसा लगता है नोबिता इस बार वो बचने ही पाएगा ऐसा नहीं हो सकता बिना हीरो के कॉमिक का क्या होगा मुझे पूरा यकीन है उसके पास एक बड़िया प्लान होगा डोरे मॉन लेकिन वो क्या करेगा आइडिया हम ओधर से पूछ सकते हैं नोबिता यह है ओधर नीजी को नीजो का घर क्या घर पर कोई है वो अंदर होंगे एक मिनट रोको तुम कहां से आये हो तुम्हारा नमबर बात में आयेगा अभी वो हमारे प्रोजेक्ट टाइगर मास्ट पर काम कर रहे हैं यह तो अच्छी बात है हम यह पूछने आये हैं कि इस इशू में क्या होगा क्या आप बता सकते हैं मुझे क्या पता क्या होगा सर क्या हमारा काम पूरा हो गया नहीं, मेरे दिमाग में कोई आइडिया नहीं आ रहा अभी तक नहीं हुआ देखो मुझे अभी तक ये क्रू नहीं मिला है कि टाइगर मास किस तरह से बच कर भागेगा ये आप क्या कह रहे हैं सर, अगर आप लिखेंगे नहीं तो हम कॉमिक्स में क्या चापेंगे ये सब तुम्हारी वज़ा से हुआ है, मैंने तो पहले ही कहा था कि मैं तनी जल्दी नहीं लिख सकता देखिए ये ठीक नहीं है, आप अपनी गल्दी को दूसरों पर नहीं लिखता है, उन्हें पता ही नहीं है कि आगे क्या होगा अब तो मेरी ये जाने की इच्छा और बढ़ गई है, डोरेमान की आगे क्या होने वाला है तुमने सही कहा नोबिता? अब क्या करें? हूँ, समझ किया? अरे नहीं, मुझे इस बारे में पहले ही सोच लेना चाहिए था लेकिन किस बारे में, डोरेमान? हम अगले महीने में जाने के लिए टाइम मशीन का इस्तिमाल करेंगे तुम्हारा आइडिया तो बहुत अच्छा है, डोरेमान देखो, ये रहाओ, अक्टोबर इशू अब मज़ा आएगा मसेदार है मुझे परिशान मत करो क्या बात है? हाँ हमने तो सिर्फ आधी कॉमिक पढ़ी, डोरेमान देखो लो बिता, मुझे तो इस बात की खुशी है कि हम कम से कम आधी कॉमिक तो पढ़ पाए अब सिर्फ हमें ही अगले इशू की आधी स्टोरी पता है, डोरेमान तुम्हें क्या लगता है सुनियो, इस बाट टाइगर मास्क में क्या होने वाला है पता नहीं क्या होगा जियान, मैं कुछ नहीं कह सकता मैं भी अगले इशू का इंतजार कर रही हूँ, पता नहीं क्या होगा दोस्तों क्या तुम जानना चाहते हो टाइगर मास्क में क्या होगा? हाँ बिल्कुल जानना चाहते हो नोबिता चुपो जाओ नोबिता सबको इसके बारे में बताना ठीक नहीं होगा ओकी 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 मैं बताता हूँ अगलेशु में क्या होने वाला है क्या तुम यकीन से ये बात कह रहे हो नोबिता हाँ बिल्कुल जियान तो जल्दी से हमें बताओ नोबिता जल्दी बताओ नोबिता टाइगर मास्क के साथ क्या होने वाला है अब इतनी रिक्वेस्ट कर रही हो तो मैं बता देता हूँ याद रखना तुमने सिर्फ आधी कॉमिक पड़ी है नोबिता, अगर जियान नाराज हुआ तुम्हें कुछ नहीं करूँगा तो उसके बाद सीन चेंज होता है दोस्तों सीन चेंज होता है? और उसके बाद टाइगर मास्क का छोटा भाई वहाँ पहुंच जाता है और फिर क्या? क्या वो हेड़कौर्टर में घुष जाता है? हाँ जियान, वहाँ पहुंचने के बाद वो मैंने तो तुम से पहले ही कहा था हाँ बोलो नोबिता, फिर क्या हुआ? उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद हुआ? हाँ हाँ वो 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 एक सीक्रिट है दोस्तों हाँ यह तुम जा कर रहे हो मेरे साथ आओ यह तो तो टाइगर मास्ट्य ओधर मिश्टर निजी को है यह सब हो क्या रहा है तुम यह बात सिर्फ मुझे बताओगे यंग मैं ठीक है अब जल्दी से बताओ उसके बात क्या हुआ लेकिन तुम ही हो जिस पर मैं भारुशा का सकता हूँ प्लीज बताओ मुझे सच में नहीं बता आगे क्या हुआ देखो ऐसा मत कहो मैं सच कह रहा हूँ मुझे नहीं बता रुख जाओ तुमने खुदी तो यह कॉमिक्स लिखी है तुमें बता होना चाहिए आगे क्या अभी तक इसे नहीं लिखा है प्लीज बताओ ना मिस्टर निजी को प्लीज अपने आपको संभालिये सर आप अचाना किस तरह कहां गयाब हो गये थे मैं बस यूँ ही थोड़ देर घुमने के लिए आया था आप जल्दी नहीं करेंगे तो हम प्रिंटिंग टाइम से नही लिख पाऊंगा देखिए बात ये है कि मैंने अभी तक सिर्फ आधी कॉमिक पढ़ी है क्या आधी कॉमिक पढ़ी है मेरे पास 350 रुपे होते तो मैं उसे खरीद लेता तुम भी उस कॉमिक को पढ़ना चाहते हो ना डोरेमॉन हाँ वो तो है मैं समझ गया साड़े 300 रुप चलो अंदर चलते हैं क्या अंदर कुई है तुम दोनों फिर से वापास आगाए तुमने सुना नहीं था स्टोर में खड़े होकर पढ़ना मना है हम पढ़ना ही रहे इस बार हम पैसे लेकर इसे खरीदने आए हैं तो बारा जरूर आना मिस्टर निजी को अरे तुम आ गए अगर बुरा ना माने तो आप थोड़े देर बाहर बैठ सकते हैं हाँ ठेक है पर आप थोड़ा जल्दी लिखिएगा यह रही कामिक अरे यह तो अक्टूबर का इशू है यह तो अभी तक छपा भी नहीं है तुम्हें कहां से मिल गया कोई बात नहीं यह मैं तुमसे बात में पूछ लूँगा अरे टाइगर मास्क तो फस गया था आखिर वो किस तरह से बच गया ओ तो उसका एक छोटा भाई भी है अब समझा हाँ क्या तुम्हें सच में लगता है कि तुम हमसे बच पाओगे जैगवार अरे यह क्या है इसका मतलब तो यह हुआ कि जैगवार मास्क सबसे आखिर में पपड़ा जाएगा अगर एंडिंग ऐसी होगी तो इसे आगे लिख पाना बहुत मुश्किल हो जाएगा लेकिन इसमे अधर तो बहुत ही बेकार है अरे नहीं इसका अधर तो मैं ही हूँ क्या आपने अभी तक पूरा नहीं किया सर अब कोई रास्ता नहीं है मुझे इसी में से कॉपी करना पड़ेगा इसके बाद तुम्हें यंग जंप भी लिखना है और उसके बाद मेंस वार्चोन आप थ पाएद इसे कुछ नहीं आता हम सारी कॉमिक्स ले आए सर अरे आपको क्या हो गया है मेरे सर में बहुत दर्द हो रहा है मैं काम नहीं कर सकता हां क्या तुम दोनों मेरे लिए इन सब कॉमिक्स की कॉपी इस बना दोगे प्लीज हां लेकिन क्या पाभी तक नहीं वासर बस होने ही वाला है थोड़ी देर इंतिजार कीजिए एक बात बताओ हम यहां बैट कर यह सब क्यों कर रही है डोरे मॉन ओ देखो अगर तुम ऐसे ही बोलते रहोगे तो हम टाइम से नहीं लिख पाएंगे कर दोनों कर दोनों झाल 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 कल मैंने एक कमाल का शौट मारा था हाँ तुमने सही कहा जियान मज़ा आ गया अरे देखो वहाँ कुछ है जियान यह क्या है इसे खोल कर देखो हाँ एक कैट लगता है इस कैट को यहाँ पर कोई छोड़ गया है अब क्या होगा मुझे लगता है किसी को इसे ले जाना चाहिए अरे नहीं मैं नहीं ले जा सकता मेरे पास पहले से ही एक डॉग है हाँ तुम बताओ सुनियो मैं भी नहीं ले जा सकता हमारे घर में पहले से ही एक कैट है वो एक पर्शन कैट है नोबिता और मेरे डैड उसे पैरिस से ले कर आये थे समझे और मैं भी नहीं मेरे पास पहले से ही एक कैनरी है तुम इसे अपने साथ क्यों नहीं ले जाते नोबिता मैं नहीं ले जा सकता मेरी मॉम को क्याट पसंद नहीं है मेरी मॉम मुझे इसे घर में रखने नहीं देंगी अब हमें क्या करना चाहिए नोबिता मुझे बुरा लग रहा है तुमने सही कहा, लेकिन अब इसका क्या होगा नोबिता? ये सब तुम्हारी गलती है अब तो तुम्हें इसे अपने साथ ही लेकर जाना पड़ेगा क्यों मैंने ठीक हाना नोबिता? हाँ सुनियो, अगर तुम्हें से नहीं देखते तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती ऐसा मत कहो, इसमें मेरी कोई गलती नहीं है गलती तुम्हारी है, अगर तुमने इसे नहीं देखा होता तो ये इस वक्त अपने घर पर स्नैक्स खा रही होती तुम कहते हो तो मैं इसे वापस बंद कर देता हूँ मालेंगे हमें ये मिली ही नहीं प्लीज इस तरह से मेरी तरफ मत देखो लेकिन मुझे इस बात का पूरा यकीन है कोई अच्छा इंसान तुम्हें जरूर ले जाएगा रुख जा, इसे मैं ले जाओगा अगर तुम्हारी मॉम को ये अच्छा नहीं लगा तो मैं इसे यहां नहीं छोड़ूंगा क्या तुम सच में ये कर पाओगे नोबिता हाँ, मैं मॉम को समझाओंगा ठैंक्यो नोबिता, तुम इसका अच्छी तरह से ख्याल रखना ये बहुत प्यारी है क्यूं, है ना ओके, आज से ये कैट नोबिता की है देखो, मैं मॉम को मनाने की पूरी कोशिश करूँगा अरे, तुम्हारे पेट को क्या हुआ ये कैट तुम कहां से लेकर आए हो नोबिता इसे कोई छोड़ गया था, इसलिए मैं इसे अपने साथ ले आया तुम्हें पता है ना, मॉम कितना गुसा होंगी नोबिता हाँ, लेकिन डोरे मॉन मैं अच्छी तरह जानता हूँ, मॉम को पैट्स पसन नहीं है डोरे मॉन पर उन्हें नहीं पता कि डॉग्स और कैट्स कितने क्यूट होते है बस हमें मॉम को ये दिखाना होगा डोरे मॉन की आनिमल्स के साथ कितना मज़दा आता है समझे वाओ, तुमने सही कहा नोबिता, ये तो बहुत अच्छी बात है मुझे इसमें तुम्हारी मदद चाहिए कोई ऐसा ग्याजट दो जो हमारी मदद करे देखो मेरे पास ऐसा कोई ग्याजट नहीं है नोबिता जो तुम्हारी मदद कर सके ऐसा मत कहो, तुम्हें कुछ करना होगा, प्लीज डोरे मन नोबिता कहां रह गया, मुझे उससे कुछ काम था अरे, वो घर आ गया, पर मैंने तो उसे अंदर आते देखा ही नहीं जदी करो, इससे पहले की मॉम इसे ढूण ले डोरे मन तुम्हारे पास कोई तो ग्याजट होगा ना नोबिता, तुम उपर क्या कर रहे हो यह सब क्या है नोबिता, आखर तुम दोनों इतना शूर क्यूं मचा रहे हो, जवाब दो नहीं, हम तो कुछ नहीं कर रहे है, मॉम तुम जूट बोल रहे हो, तुमने कुछ चुपाया है ना वहाँ पर कुछ नहीं है, मॉम अजीब है देखो मैं नहीं चाहते कि तुम दोनों मुझसे कुछ भी छुपाओ, समझ गया है ना अब मैं तुम्हारी मदद नहीं करूंगा प्रॉब्लम बड़ी है, अब क्या करें? ये तो आसान है, हमें मॉम को बस ये दिखाना है कि ये कैट कितनी स्मार्ट और यूस्फुल है, समझे? ये तो बहुत अच्छा एडिया है पर क्या ये चोटी सी कैट वो सब कर पाएगी जो हम इसे कहेंगे? उसके लिए भी मेरे पास कुछ है ये तो एक बहुत बढ़ा एग है अगर तुम इसके अंदर जाओगे और किसी आनिमल के बारे में सोचोगे तो ये ग्याजट तुम्हें उस आनिमल जैसा ही बना देगा नोबिता, समझे? यानि इस तरह से मैं मॉम को समझा सकता हूँ कि क्याट कितनी उसफुल होती है हाँ तुम सही समझे, इसमें बहुत मज़ा आएगा ट्राइ करते हैं, हो सकता है बात बन जाए ठीक है डोरे मॉन? बहुत बढ़िया, अब तुम्हें इस गाट की इमिज के बारे में सोचना है नोबिता, ठीक है? हाँ, ओके तैयार हो जाओ, मैं कवर बन करता हूँ मैं कैसा दिखता हूँ? ज्यादा तो नहीं, पर हमारा काम चल जाएगा ठीक है न? अब मैं इस असली कैट को स्टोरेज शेड में छुपा देता हूँ अरे हाँ, नोबिता, क्या तुम चेक करोगी, कोई मेल तो नहीं आई है तुम कितने स्मार्ट हो, ये दिखाने का सिर्फ यही चांस है मैं समझ गया हाँ, म्याओ, ओ ठांक्यू सो मच एक क्याट, तुम अंदर कैसे आई, जल्दी से बाहर निका जाओगा न, अच्छा नहीं होगा जरूर नोबिता ही उसे लेकर आया होगा वो क्याट कहीं भी छुपी हो, मैं उसे जरूर ढूण लोंगी मुझे लगता है वो जरूर इस शेड में छुपी होगी अब क्या होगा नोबिता मुझे नहीं बता देखे, मेरे पास मत आना अरे यह पांदर चले गए, अब यह बाहर निकालती हूँ जिस तरह से मॉम रियाक्ट कर रही है, मुझे नहीं लगता वो मानेंगी हमें उसके लिए कोई दूसरा ओना ढूनना होगा क्या सच में, यह तो बुरा हुआ, क्या हम कुछ नहीं कर सकते बहर निकलो यहां से, घर में कोई है आती हूँ बोलो, क्या आपको कैट्स पसंद है, मेरे पास एक बहुत अच्छी कैट है क्या यह वाली, लेकिन यह तो क्यूट नहीं है देखिए, यह तो बस एक सैंपल है, जो असली कैट है, वो सच में बहुत क्यूट है, मेरे यकीन कीजिए मैं रख लेती, लेकिन मुझे कैट्स पसंद नहीं है अगर तुम्हें कैट्स पसंद नहीं है, तो पहले ही बता देना चाहिए था अच्छा ठीक है, अब मैं चलता हूँ वो आखर कहां छुपी होगी, जब तक वो घर से बाहर नहीं जाएगी, मुझे चैन नहीं आएगा क्या कोई ऐसा है, जिसे क्यूट कैट चाहिए मुझे नहीं लगता इस तरह बात बने की डोरे मॉन हमें हार नहीं मानने चाहिए, हमें उस कैट की मदद करनी है, क्या कोई है जिसे क्यूट कैट चाहिए इस बार ये नहीं बचेगी तुमने बचा लिया, नहीं तो यहां आग लग जाती मुझे तुम्हें थाइंस कहना चाहिए, तुम तो बहुत अच्छी क्याच हो, तुम्हें भूक लगी होगी, मैं तुम्हें थोड़ा दूद देती हूँ लगता है तुम्हें बहुत भूक लगी है, इसे पीने के बाद तुम यहां से चली जाना, चीक है घर में कोई है आई अरे माडम, आप यहां अरे वाह, यह तो बहुत ही प्यारी क्याच है मैं यहां किसी काम से आई थी, इसलिए सोचा तुम से मिलती हुई चलू आपने अच्छा किया, मेरे हस्बिन तो अक्सर आपकी तारीफ करते रहते हैं आप खड़ी क्यों है, अंदर आईए ना फ्लीज तुम्हारी क्याच तो सच में बहुत प्यारी है हां मेरे हस्बिन और मुझे हम दोनों को क्याच बहुत पसंद है तुम्हें भी पसंद है हां, विल्कुल बहुत पसंद है अरे कुरो तुम अरे नहीं, ये मेरा कुरो नहीं है, ये तो कोई और है ये तो बस दिखाने के लिए एक सैंपल है क्या आपकी कैट का नाम कुरो है? हां, उसने मेरा एक कीमती गंबला तोड़ दिया था इसलिए मैंने उसे भगा दिया तबीसे मेरा ग्रेंडचाइल बहुत उदास है और मेरी समझ में नहीं यारा मैं क्या करूँ अगर ऐसी बात है तो मैं आपकी असली कुरो अभी लाकर देता हूँ प्लीज थोड़ा वीड कीजिए ठीक है अच्छा तो अब मैं चलती हूँ आप हमारे घर आएं, मुझे बहुत अच्छा लगा मैं तुमसे दोबारा मिलने आऊंगी तुम बहुत अच्छी हो, अब मैं तुम्हें घर से नहीं निकालूंगी सौरी मैंने तुम्हें तंग किया अब से मैं तुम्हें कभी कोई तकलीफ नहीं होने दूँगी मैं तुम्हारे लिए जल्दी से जिलिश्यस कैट पूड लाती हूँ तुम घर का ध्यान रखना समझ गई न? कूरो, तुम्हारे लिए एक गुट न्यूस है तुम्हारे ओनर का पता चल गया है हम तुम्हें अभी वहाँ ले चलते हैं, ठीक है? जाने से पहले मुझे पहले जैसा बना दो, डोरे मॉन हाँ, हाँ, ठीक है नोबिता तो नोबिता, अब मैं कूरो को उस ओल्ड पैन के घर ले जाता हूँ बाइ बाइ कूरो, चलो अच्छा हुआ, सब ठीक हो गया अरे वो कैट कहां चली गई, रोबिता क्या तुम्हें उस कैट को कहीं देखा है, तुम कहा हो वो तो अपने ओनर के पास चली गई मॉम तुम से क्या किया, मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा देखो डोरे मॉन कूरो के जाने से मॉम कितनी नाराज है शायद मॉम उससे बहुत प्यार करने लगी थी क्या करें? पता नहीं अब क्या होगा, हम कूरो को तो वापस नहीं ला सकते नोबिता अरे हाँ, तुम उसके जगा क्यों नहीं ले लेते? मुझे फिर से क्याट बनना होगा क्या तुम इतना नहीं कर सकते? देखो ये ठीक नहीं है वाव, ये दो बहुत क्यूट है हाँ, तुमने सही कहा, ये बहुत प्यारी है और मैं बहुत खुश हूँ कि ये यहाँ वापस आ गई है पर ये नोबिता कहा चला गया? इतनी देर हो गई है, आज उसे वापस आने दो कुछ भी हो जाए लेकिन आज मैं उसे छोड़ूँगी नहीं डोरे मॉन हाँ, हाँ, आज आप उसे बिलकुल दिनर मत देना मॉम नहीं, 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 अरे क्या हुआ, तुम इतना शोड़ क्यों मचा रही हो देखो, अब मैं तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर सकता